आपके घर में कोई रह रहा हो और आप उसे ढूणने पा रहे हो तो आप क्या करोगे इसी एक interesting concept के साथ आज की movie आती है Hello friends, आज मैं आपको 2004 की The Uninvited Guest ये एक mystery thriller movie explain करने वाला हूँ ये movie इतनी सही है कि आप अगर इस movie को देखने बैठे तो आप एक जगा से उटने पाओगे इस movie के end में बहुती बड़ा twist है तो चलिए directly शुरू करते है movie start होती है और हमें एक बड़ा सा घर दिखता है इस घर में Felix अकेला ही रहता है अभी अभी इसका तलाख हुआ है और ये एक architect है इस पूरे घर को उसने ही अभी अभी design किया होता है एक नए घर के plan पर वो काम कर रहा होता है तब ही उससे लगता है कि घर में कोई है ये देखकर वो बहुत ही डर जाता है और जब ये देखने के लिए जाता है तो उसकी वाइफ ही होती है उसके एकस वाइफ के पास अभी भी घर की गीज है इसलिए वो अंदर आ कई थी इसकी wife की बहुत सारी चीज़े अभी भी घर पर है तो यह लेने के लिए वा आती रहती है Felix को अभी भी लगता है कि उसकी wife उसके पास वापस आ जाए पर यह होने नहीं माला होता Felix उसके wife से उसके apartment के बारे में पुछता है यह सिर्फ 300 square foot की apartment होती है इसका अगर बहुत बड़ा होता है कि wife कहीती है कि मेरा घर चोटा है पर फिर भी वहाँ couple रह सकते है इसके जो boxes होते है यह दो महिनों से यही होते है Felix उसे बोल रहा होता है कि एक बार में अब सम्प तुम यह लेकर जाओ अब हमें दीखता है कि Felix अपने लिए खाना बनाता है अच्छी से wine बूर करता है अच्छा से dinner करता है जब वो रात में खिडगी से देख रहा होता है तो उसे पता चलता है कि एक आदमी उसे देख रहा है उसके घर के बाहर ही एक phone boot होता है इस phone boot के पास वो आदमी खड़ा होता है रात में जब Felix सोय होता है तो हमें दीखता है कि उसके खिडगी से कोई उसे घर में देख रहा है इसके बाद next दिन आता है Felix अपना routine स्टार करता है और अपने लिए breakfast बनाता है तब ही neighbor का कुत्ता भाँ जाता है उसका जो breakfast होता है वो ये खराब कर देता है इस कुत्ते को बाहर निकालता है तो उसकी owner आ जाती है ये कुत्ते की owner फिलिस को बहुत डाटती है वो कहीती है कि ऐसा कैसे तुम कर सकते हो कहीती है मैरे dog को तुम हाथ नहीं लगा सकते ये उस पर बहुत इचिट गही होती है फिलिस भी कहता है कि ये मेरा घर है मैं कुछ भी कर सकता हूँ तुमारा dog यहाँ कैसे आ सकता है उसके dog को वो control करने के लिए बोलता है ये neighbor फिर वहाँ जाते जाते है उसे बहुत सारी गाले अदिक कर जाती है फिलिस के wife की एक अच्छा सा portrait उसने बनाय होता है उसकी wife ये मांग रहे थी पर उसे ये उससे देना नहीं है इसकी wife को ये बहुत ही पसन है और फिलिस को भी इससे देखना अच्छा लगता है इस portrait को उसने अपने bed के नीचे छुपा कर रखा होता है नेकसी में हमें दिखता है कि दोपे में फिलिस की wife आती है वो बड़ी से track ही लेकर आती है सब moving वाले लोग आते है और सब जो boxes उसके है ये सब लेकर जाते है फिलिस की wife अंदर भी नहीं आती रात में फिलिस को बुरा लग रहा होता है कि उसकी wife उसे छोड़कर चली गई है तब ही डोर पर एक नौक आती है उसे लगता है कि उसकी wife आई होगी पर वहाँ उसका एक neighbor आयो होता है पिछले रात उसने जो इस आदमी को बाहर देखा था ये वही आदमी है इस आदमी का नाम Bruno होता है और इसका नेवर होता है फिर Bruno Felix से कहता है कि क्या तुमारे घर से में call कर सकता हूँ Felix बोलता है कि बाहर तो एक payphone है वहाँ से तुम क्यों नहीं कर सकते Bruno कहता है कि बाहर का payphone खराब है Bruno जब अंदर आता है तो घर की बहुत तारीफ करता है फिलिस को भी अच्छा लगता है Bruno को एक call लगाना होता है पर वो प्राइवेट करना होता है यसे लोग फिलिस को बहाँ से जाने के लिए बोलता है फिलिस कीचन में चला जाता है और बहुत देर हो जाती है फिर भी Bruno का कुछ भी अता-पता उसे समझ में नहीं आता जो भी फिर से hall में आता है तो फोन की तरफ देखता है तो वहाँ Bruno नहीं होता वो पूरे घर में उसे ढूंटा है तो उसे कही भी नहीं मिलता उसे लगता है कि वो चला गया है फिलिस को यह बहुत ही suspicious लगा होता है वो भाहर आता है और पेफोन चेक करता है यह अभी भी काम कर रहा होता है फिलिस का जो रात में वो काम करता है वो स्टार्ट हो जाता है वो अपने लिए डिनर कुक करता है और सो जाता है रात में जब वो बेड में होता है तो उसे अपने घर में से कुछ आवाज या दिया ये एक वेड़ उठाता है अगर कोई होगा तो इससे उसे मार सकता है उसे लगता है कि आवाजी जो है ये बेस्मेंट से आ रही है basement जाकर check करता है तो वहाँ कोई भी नहीं होता अचानक से इसके basement का door lock हो जाता है ये जल्दी से उपर जाता है और बहुत सारा type करने के बाद ये door खुलता है ये फिर डर गया होता है वोसे अभी भी घर में से आवाज यारी होती है ये फिर जल्दी से अपनी कार में बैठता है और वहाँ से निकल जाता है सुबह हो जाती है पर फिर भी वो बाहर ही रहता है एक रेस्टोरन में आता है और वही पर वो सब ब्रेक्फास्ट रगेरे करता है अभी भी उसे घर नहीं जाना होता तो उसके वाइफ के पास वा जाता है जब वो उसके वाइफ का घर देखता है तो ये बहुत ही छोटा होता है इसकी वाइफ को ये पसंद नहीं आता पर सा पॉजिट्व चीज़े इसके बारे मों कहे रहा होता है फिलिक्स के वाइफ के अपार्मेंट पर ये दोनों मिलकर हसते हैं फिलिक्स इसके पास बेटा हुआता है तो उसे कहता है कि क्या अभी भी कुछ भी नहीं हो सकता इसकी वाइफ उसे बोलती है कि अब कुछ भी नहीं हो सकता फिलिक्स फरस्टेटर हो जाता है, वो कहता है कि क्या कोई और तुम्हारी लाइफ में है उसकी वाइफ इस पर कोज़ भी बोलने रही होती है, तो फिलिक्स गुस्ते जा रहा होता है इसकी वाइफ उसे बोलती है कि मेरे लाइफ में कोई भी नहीं है इसके बाद Phyllis फिर अपने घर आजाता है घर आने के बाद वो शावर वे गरा लेता है और जब अपना टौवेल देखता है तो अजीब सी स्मेल उसमें से आती है उसे लगता है कि हाँ अल्डेड कोई था जिसने शावर यहां किया है उसके बेड में वो देखता है तो उसका बेड थोड़ा सा गिला होता है इसके सिंक में भी उसे किसी ने शेव किया है इसके बाल उसे दिखता है यह घर में जो आवाजें आती है इसे वो चेक करता रहता है जिस रूम में वो काम करता है वहाँ उसे कोई खरा है यसे shadow उसे दिखती है यहीं देखने के बाद वो डर जाता है और कुछ भी आवाज ना करते हुए नीचे आ जाता है यह जाने के बाद वो police को call कर देता है थोड़ी देर बाद जब police आति है तो पुरा घर जानती है पुलिस को कोई भी यहां मिला नहीं होता अब पुलिस उसे भुछती है कि exactly तुमने उसे कहा दिखा था फिलिस जब फिर से उसके रूम में जाता है जहाँ पर वो काम करता है जहाँ उसने shadow दिखी थी तब उसे पता चलता है कि यह coat था यह coat की shadow glasses सोट पढ़ रही थी और उसे लगा था कि हाँ कोई आदमी है फिलिस फिर एक story मेकप कर देता है कि उसे table के नीचे एक आदमी दिखा था पुलिस जाने के बाद फिर से फिलिस को आवाज आने लग जाती है अब यह बहुत ही disturb हो जाता है और यह सहन नहीं कर पा रहा इसके wife को फिर यह call लगाता है इसके wife ने उसे बोला होता है कि इनका divorce हो चुका है फिर वे एक दूसरे के friends हो रहे सकते है इसके wife आकर उसे question पुछती है यह क्यों तुमने मुझे यहा बुलवाया है यह इसका कुछ भी सुनने रहा होता यह अपने ही thoughts में होता है इसके wife फिर इसके चीट जाती है इससे बात नहीं कर रहा तो वो जाने लग जाती है फिलिस खड़ा हो जाता है और उसे कहता है कि कहती है कि मैं जाकर देखाती हूँ फिलिस को भी वो लेकर जाती है जब वो उपर आते है तो फिलिस ने उसके जो windows थे उसे open रगा था इसकी wife जाए यह देखती है तो यह उस पर बहुत ही हसने लग जाती है यह उसका बहुत ही मज़ा गोडा थी है फिलिस की wife हस्ते हस्ते ही रोने लग जाती है यह भी फिलिक्स से दूर नहीं रह सकती है फिलिक्स फिर उसे हक करता है और यह दोनों intimate हो जाते है रात में जो आदमी उसके घर आया था इसके बारे में उसके wife को कहता है इसके wife उसे पुछते है कि वो कैसा देखता था फिलिक्स फिरोट जाता है और उस आदमी का sketch बनाता है रात में फिलिक्स अपने wife को कहता है कि यह sense नहीं इस बात में कोई कैसे एक ही घर में बिना आवाज करे हुए रह सकता है कभी ना कभी तो उने बाहर आना ही पड़ेगा घर का उनर बाहर जाता है तो इस घर में वो रह सकता है पर अगर घर का उनर वापस आ जाए तो फिर से वो छुप नहीं सकता एक ना एक दिन वो अपने आपको दो दिखाई देगा यह somewhat philosophical statement यहाँ दिया जाता है अगर घर में दो लोग है और एक दुसरे के साथ वो खुश नहीं है तो यह जो tension है यह कभी ना कभी बाहर आएगी ही इस tension को आप छुपा नहीं सकते हैं यह सीन रिप्रेजेंट करता है रात में जब फिलिस की वाइफ सोई हुए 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 हुती है तो इसने अपनी वाइफ का जो फोटो था यह बेड के नीचे ही रखा था यह पेंटिंग वो उठाता है और उपर रख देता है इसके बाद फिलिस सोय हुआ में दिखता है और इसकी वाइफ वहाँ से उठकर चली जाती है जब यह किचन में आती है तब किसे से बात करी हुती है यह कह रहे हुती है कि इतने टाइम तक हम इसे चुपा कर रखेंगे तुम यहाँ हमेशा के लिए नहीं रह सकते फिलिक्स फिर वहाँ आ जाता है उसे बूचता है कि तुम किसे बात कर रहे थी उसकी वाइब बोलती है कि मैं किसे से भी बात नहीं कर रही थी फिलिस इस बात को छोड़ने के लिए रेडी नहीं होता वो बहुत इचिट गयाता है वो डरा होता है इसे वाज़े से उसके हाथ में नाइफ होती है इसकी wife वो कुछ बोल रही थी ये deny करती है ये दोनों एक दूसरे के पास होते है और ये fight कर रही होते है फिलिस उसके wife का हाथ पकड़ लेता है तो उसे वो दूर फेकने के लिए हाथ इससे करती है तब ही उसके हाथ में एक कट आ जाता है फिलिस के हाथ में जो knife होती है इसे ही cat आया होता है इसकी wife जब जा रही होती है तो फिलिस उसे कहता है कि तुम डरी हो मुझे मालूम है तो मैं भी डरा हो आई हूँ मैं कभी भी तुमें हट नहीं कर सकता फिलिस तुमारे अपने दिमाग में रखो तुम उसे अब डर रही हो इसलिए मैं यही रुकूंगा तुमसे मैं अब distance maintain करूंगा फिलिस की wife जाने के बाद भी उसे आवाजे आती ही रहती है तो घर से बाहर निकल जाता है और अपनी कार में ही सोता है सुबह होने पर अपने घर में वो डर डर के जीता है जल्दी से वो वहाँ से breakfast निकलता है और ज़रा डर के पास ही वो खाने लग जाता है अब हम देखते हैं कि नेवर का जो dog था यह वहाँ आ चुका है फिलिस को idea आती है तो उस neighbor के dog को leash लगाता है उसे वो घर में अगर कोई होगा तो उसे ढूणने के लिए कहता है यह dog फिर स्टेर से उपर आ जाता है फिलिक्स भी उसके पीछे पीछे ही आया होता है तो तब ही उसकी neighbor आ जाती है नेवर जब देखती है कि फिलिक्स ने उस पर leash लगाई है इस leash से यह भी मर जाता है मरती होए neighbor से फिलिक्स पूछ रहाता है कि क्या तुम्हें किसी ने धक्का दिया है उसे अभी भी लग रहा होता है क्यों उपर कोई न कोई तो है इसके बाद हमें दिखता है कि फिलिक्स पुलिस को कॉल करता है यह पुलिस टेशन में है जिस तरह से incident हुआ था यह पुलिस को फिलिक्स ने पताय हुआ है पुलिस कहते है कि तुम्हें जो स्टोरी है यह चेक आउट करती है यहने को इनोसेंट है उसने कुछ भी नहीं किया है पुलिस अब उसे वहाँ से जाने के लिए कहते है फिलिस को घर जानना नहीं होता वो कहता है कि मैंने अगर पहले कॉल किया था तुम जिन्दा होती पुलिस ओफिसर कहता है कि तुम डर गए थे तुम वैसे भी जल्दी कॉल नहीं कर सकते थे फिलिस को लगता है कि उससे जिल में बन कर देना चाहिए यह पुलिस ओफिसर इसे यह VR वियट डिमान करता है पुलिस ओफिसर उससे घर जाने की लगेता है पुलिस ओफिसर जब इसे बात कर रहा है तब उसके पास एक evidence की bag होती है यह अपने locker में रखता है फिलिक्स जब यह देखता है तो एक गन वो छोरी कर लेता है फिलिक्स जब घर के बाहर आता है तो पेइफोन से अपने घर में कॉल लगाता है वो देख रहा होता है कि क्या घर में कोई है वो कन्फरम करना चाता है कि घर में कोई है ये call कोई उठा लेता है तब फिलिक्स इसे बन कर देता है इसे अब पता चल जाता है कि उसके घर में कोई 100% है ये घर में जाता है और उसे आवाजे उपर से आ रहे होती है इसके हाथ में गन होती है उपर जाता है और उसके storage room में कोई है इसे उसे लगता है ये बहुत सारे गोलिया उस पर चला देता है यह जो पास जाता है तो इसे खुन पड़ा हुआ है यह दिखता है स्टोरेज रूम में कोई चला गया है तो अंदर से वो डोर ओपन करने कोशिश करता है पर फेलेक्स पूरे जोर लगा कर इस डोर को बन कर देता है इसको लॉक भी कर देता है थोड़े दिन पहले जो आदमी घर में आया था उसका स्केच उठाता है घर सब लॉक करता है और इसके बाद घर के बाहर आ जाता है थोड़े आगे जाने के बाद यही यह सो जाता है उसके नेवर का जो स्केच होता है इसने बाहर फेकती होता है फिलिप जब नीन से उठता है तो इस सब बाते हो सुन लेता है यब इसमें बहुत ज़ादा इंट्रेस्टेड हो जाता है ये बच्चे फिर उस आदमी का इसे पता दे देते हैं इसके बाद हम देखते है कि उस आदमी के घर में फिलिप्स गुच जाता है इस घर में आने के पूरे घर में गुमता है थोडी दिर में उसे डोर open होने के आवा जाती है और वो घर में चुप जाता है यहां पर एक paralyzed lady होती है उसके साथ एक आदमी होता है यह जो house है इसके neighbor में ही है इसका नाम Claudia होता है Claudia और उसका friend बात कर रहे होते तो हमें पता चलता है Claudia का husband 2-3 दिन सव गायव है यह बहुत ही परिशान है इसे अभी भी लग रहा था कि इसका husband घर वापस आ चुका होगा यहाँ पर कोई भी नहीं होता Claudia अभी भी paralyzed हुए तो उससे लगता है कि यह paralyzed है इसी वज़े से उसका husband उसे छोड़ कर चला गया है यह यहाँ रोने लग जाती है उसका friend उसे सहारा देता है उसका friend उसे बोलता है कि तुम्हारा husband वापस आ जाएगा वो मेरा भी friend था वो ऐसे किसी को भी छोड़ कर नहीं जा सकता फिलिक्स यही चुपा होगा होता है बहुत राध हो जाती है तो फिलिक्स यही सोपेवर्स हो जाता है सुबहा Claudia अपने wheelchair से जब नीचे आती है तो फिलिक्स से देख लेता है वो घर में ही छुप जाता है उसके घर में कोई मर चुपा है या अप सोच कर फिर से अपने घर में नहीं जाना जाता है इस घर में वो छुपता रहता है Claudia जब नीचे जाती है तो उसके रूम में वो बात वेगर लेता है क्लॉडिया रात में टीवी देखती है तो यही टीवी वो देखता है उसका जो सब रूटिन होता है उसके साथ करता है रात में सोने के लिए क्लॉडिया उसके रूम में जाती है क्लॉडिया के नीचे आने के लिए जो लिफ्ट होती है उस पर हाथ फिलिस का पड़ जाता है क्लॉडियो को लगता है कि घर में कोई है और वो बहुत ही डर जाती है अपने बेडरूम में आकर अपने फ्रेंड को कॉल कर दीती है फिलिस भी क्लॉडिया के नजरों से छुपकर क्लॉडिया की बेड की नीचे ही छुप जाता है थोड़ी देर बाद क्लॉडिया का यह कहती है कि वो नहीं हो सकता पिछले कुछ दिनों से वो अपने बेस्मेंट में ही रहता है मुझे ऐसा लगता था कि वहाँ वो कुछ डिक कर रहा था मेरी ही ग्रेव वो डिक कर रहा था ऐसा मुझे लगता था क्लॉडियो को बहुत ही सिली लगता है और उसका फ्रेंड और वो इस पर हसने लग जाते हैं इसके बाद उसका फ्रेंड उसे चीर अप करने के लिए कहता है यह कल तुम्हारा बर्डे है हम तुम्हारे लिए कुछ सेलिब्रेशन करते हैं क्लॉडिया का फ्रेंड उसके कहता ह कि मुझे इन सब से दूर जाना है उसका फ्रेंड इसके लिए आगरी नहीं करता है वो कहता है कि अच्छे से रेस्टोरन में हम जाएंगे क्लॉडिया का फ्रेंड और क्लॉडिया इन तोनों में नजदी किया अब पढ़ने लग गई होती है क्लॉडिया जब अपने रूम में आती है तो अपने आपको फ्लीज करने लग जाती है नेक्स दिन जब आता है तो क्लॉडिया को लगता है कि फिर से नीचे कोई है वो जब देखने के लिए जाती है तो उसके फ्रेंड ने उसके लिए सब्प्राइज पार्टी प्लान की होती है उसके सब फ्रेंड्स वहा होते है क्लॉडिया का फ्रेंड जब उपर आता है तो उसे फिलिक्स दिख जाता है उसे लगता है कि पार्टी में इसे इन्वेट किया गया होगा वो फिलिस को डाटता है और खेता है कि मैंने सब लोग को नीचे ही रहने के लिए बोला था तुम यहाँ क्या कर रहे हो फिलिस उसे अप्लोजाइस करता है और नीचे आ जाता है वो इसे वहाँ क्लॉडिया दिखती है तो क्लॉडिया से बात करने लग जाता है वो क्लॉडिया से कहता है कि मैंने तुमारे लिए कुछ भी गिफ निलाया है यसा फिर से कभी नहीं होगा वो Claudia से flood कहने लग जाता है और कहता है कि हम दोनों एक दूसरे के लिए perfect है हम तुमारे birthday के लिए कही नई country में कही अलग जगा पर जा सकते है Claudia क्राइम से related TV shows देखती है तो ये कहता है कि हम दोनों ये साथ देख सकते है उसे जो books पसनाती है ये भी हो कहता है Claudia उसे पुछती है कि तुम कौन हो उसे बहुत ही अजिब लगता है तब ही Claudia का friend ये आ जाता है ये सबसे कह रहाता है कि आज बहुत ही देर हो चुकी है सब घर से अब जा रहे होते है ये फिलिस को भी निकल निगिले कहता है फिलिक्स प्रिटेंड करता है कि वो वहाँ से चला गया है वो सिब डोर बन करता है और वही चिप जाता है Claudia और उसका friend ये दोनों फिर उपर जाते है Claudia उसे flood कर रहे होती है तो इसके बाद ये दोनों intimate होने वाले होते है फिलिस घर में वाक कर रहा होता है तभी उससे एक pot नीचे गिर जाता है Claudia और उसका friend अब नीचे आने वाले है तो बहुत ही डर गया होता है जिस pot को उसने तोड़ा होता है उसमें basement की चावी होती है इस चावी से basement को खोल लेता है और अंदर आ जाता है Claudia और उसके friend को आवाज आती है कि ये basement में छोप गया है Claudia अपने friend को कह रहे होती कि प्लीज basement में मच जाओ उसका पती हो सकता है ये उससे कहती ही कि कुछ दिनों पहले मेरा पती basement में था तब बाहर से मैंने उससे lock कर दिया था दो-दो घंटे में उससे कुछ खाना पिना चाहिए होता है वरना वो मर सकता है इसके बाद उसके कभी मुझे आवाज नहीं आई इसका मतलब एक Claudia नहीं अपने husband को मार दिया है Claudia के husband की body उसके friend को मिल सकती है उसलिए उसलिए हो कह रहे होती है यह जो सब है यह perfect है तुम्हें नीजे जाने कोई भी जरूरत नहीं है इसका friend नहीं मानता कहता है कि वह और कोई भी हो सकता है अंदर आने के बाद यहाँ Felix उसे मिल जाता है यह दोनों एक दूसरे से fight करने लग जाते है यह दोनों एक दूसरे के बहुत injure करते थे इस basement का जो plan होता है यह Felix को यहाँ दिखते है इस basement में एक underground tunnel होता है इस tunnel से वो भाहर निकल जाएगा इसलिए tunnel में खुस रहाता है तब इक Claudia का friend एक चाको लेता है और Felix को injure कर देता है फिलिक्स और Claudia के friend की जो fight हो रही थी तब जो basement की stairs थी इन दोनों ने इन staircase को खोगला कर दिया था इसके उपर ही Claudia थी यह staircase टूट जाती है और Claudia उसके friend पर ही पड़ जाती है यह दोनों यही मर जाते है फिलिक्स tunnel में होता है तो आगे चलने लग जाता है आगे चलते चलते Claudia का husband उसे मिल जाता है जो आदमी उसके घर पर आया था यह वही उससे दिख जाता है यह वही मर कर पड़ा हुआता है इसका मतलब है Claudia ने जब दर्वाजा बन किया था तो सचमुच में उसका husband वहा था उसका husband उसे कुछ भी मिला नहीं था इस वज़े से मर गया था इस आदमी के हाद में हमें एक हतोड़ी दिखती है मरने से पहले इस basement से निकलने के लिए एक wall को तोड़ रहा था इसको तोड़ नहीं पाया Felix भी अब यहाँ से निकलना जाता है तो इस wall को तोड़ देता है इस wall को जब वो तोड़ता है तो एक अलग से basement में आ जाता है इस basement को वो पहचान लेता है यह Felix के घर का ही basement होता है Felix को उपर से आवाजे आ रहे होती है तो उपर वो देखने के लिए जाता है इस door के पीछे उसने किसी को गोली से मार कर बन कर दिया था उसने door में एक hole crate किया है Felix जब इस door से देखता है तो अंदर उसकी wife होती है इसके wife को यह उसने shot कर दिया था इसके wife का हाथ उसके stomach पर हमें दिखता है यह pregnant होती है अपने baby से बात कर रही होती है कि अब तुम यहाँ से नहीं निकल पाओगे यही movie end हो जाती है movie के बीच में हमने देखा था कि फिलिस की wife उसके साथ एक रात के लिए रुकी थी तो वो किसे से बात कर रही थी यह उसकी baby से ही बात कर रही थी इसकी baby से कह रही थी कि कभी ना कभी तुम्हें यहाँ से निकलना ही पड़ेगा तुमारे बारे में हम फिलिस को बताना पड़ेगा फिलिस को लगा था कि किसी stranger से बात कर रही है पर अपने baby से बात कर रही थी फिलिस को अपने घर में आवाज आती थी उसे basement से आवाज आई थी तो उसका neighbor ये था neighbor जब मर रहा था तो ये wall वो तोड़ रहा था इसी वज़े से उसे इस basement से आवाज आ रही थी वो basement देखने गया था और basement का door close हो गया था इससे वो disturb हो गया था फिलिस बहुत ही paranoid हो चुका था वो अकेला ही रह रह था उसकी wife भी उसे छोड़ कर चली गई थी ये घर भी बहुत ही बड़ा था तो उसमें खिड़किया दर्वाजे इसका आवाज आता रहता था तो फिलिस इससे disturb होता रहता था फिलिस की wife को उसकी painting जाए थी ये painting लेनी के लिए ही वो रात में आती रहती थी फिलिस को लगता था कि कोई घर में है तो उसकी wife वहाँ थी वो उपर जाकर boxes में कुछ धूनती रहती थी फिलिस ने जब gun चलाए तो उसकी wife वहाँ थी और वहाँ फोटो डून रही थी हमने लास सीन में देखा है कि वहाँ एक फोटो भी पड़ी हुई थी जो नेबर फिलिस के घर में कॉल करने के लिए आया था वो तब ही वहाँ से चला गया था फिलिस को लगा कि वह भी भी घर में ही है मूवे के end में सब जो characters थे ये सब मर चुगे हैं यह बहुत ही mysterious suspenseful movie थी पूरी movie में आप एक जगा से उट भी नहीं सकते अर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए हम मिर से मिलेंगे एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका खैल रखें